इस सदन की कारवाई के दोरान दुर्वेवार को लेके बहुत दुखी हूं लेफ्ट, राइट, सेंटर में बटे रहेंगे तो ये देश के जो असली धर्ती पुत्र थे उनका आदर और सम्मान हम कैसे रख पाएं कि 10 साल में जो आज सरकार है इनकी कारिश हैली में भी चोहदी चरंसिंग के विचारों की जलक है जब आदरने पधान मंत्री जी ग्रामीन छेत्र में सोच की दुर्विवस्थाओं पे प्रकास डालते हैं जब महिला सोसकती करण को अपना प्लैटफॉर्म भरत सरकार बनाती है और गांगाओं में जऑगृत्ति पैदा करती है तो मुझे उसमें चोहदी चरंसिंग की बोली आदर इन आने वाले सालों में जोपड में पैदा होना वाला व्यक्ति जब वो कहेगा अगर मुझे ऐसा चोहदी चरंसिंग बन सकते हैं भारत रतनों को मिल सकता है सभवपती जी आज मैं परमाज जी नहीं बहुत दुखी हूँ आपने मेरी नहीं देश की भावनाओं को व्यक्त किया सभवपती जी आपने मुझे संरक्षन दिया बड़ी अचमबा मुझे होती है कि हम चौदी चरन सिंग जैसी शक्सियत को किसी गट जोड के बनने और तोडने और चुनाव लड़ने और जीतने तक सीमित रखना चाहते हैं लेफ्ट राइट सेंटर में हम बटे रहेंगे तो ये देश के जो असली धरती पुत्र थे उनका आदर और सम्मान हम कैसे रख पाएं मैं ये मानता हूँ कि देश में जितने महान नेता आये हैं सबने एक दूसरे से कुछ ना कुछ लिया है सीखा है प्रेड नाय ली है चौदी चरन सिंग जी गांधियन सिंप्लिसिटी को अपना असूल बना के उन्होंने जीवन जिया महात्मा गांधि जी के गराम स्वराज को अपना उनकी मूल फिलोस्वी का वो हिस्सा और चरित्र का हिस्सा रहा है लाल भादु शास्त्री की मानदारी नैतिक उनके चरित्रिक गुणों को उन्होंने अपने अंदर समाया इस सतन के मान्य सदस पूर्प्रधान मंत्री एईटी देवगोडा जैसे इनकी राजनितिक पहचान खेती और किसानी से जुड़ी हुई है उसी प्रकार से चोहदी चलंसिंग जी की पहचान भी खेती और किसानी और खामगार से जुड़ी हुई राजनितिक विष्षा की मानते हैं कि जैसे इंद्रा गांदी जी मैं एक करिश्माई शक्ती थी लोगों को अप्रित्रफ आकर्शित करने की उसी पकार से चोहदी चलंसिंग जी को सुनने के लिए उनको चूने के लिए उनको भैतर तोर से समझने के लिए दूर दूर से में जो आज सरकार है इनकी कारिशेली में भी चोहदी चरंसिंग के विचारों की जलक है जब आधरनिय प्रधान मंत्री जी ग्रामीन छेत्र में सोच की दुर्विवस्थाओं पे प्रकास डालते हैं जब महिला स्वसक्तिकरण को अपना प्लैटफॉर्म भारत सरकार बनाती ह और गांगाओं में जागरुत्ति पैदा करती है तो मुझे उसमें चोहदी चरंसिंग जी की बोली यादा रहती है सभपती जी हम लोग नेताओं को समझ नहीं पाएंगे अगर हम इसी तरह बटे रहेंगे कुछ लोग उनके अंदर ब्रहम हैं कुछ लोग ये भी कहते हैं हम आनते हैं के चोहदी चरंसिंग जी जाटों के नेता थे सिर्फ किसानों की वकालत करते थे ऐसा नहीं वो विचारक थे और उनकी इंटेलेक्चुलिजम पे जो टर्रेंस जे बायर्स जो पर्फेसर थे औरिंटल कॉलेज इन अफ्रिकन स्थे लंडन स्कूल में उन्वर्स्टी ओ लंडन में उन्होंने किताब लिखिया चरंसिंग 1902-87 असेस्में नहीं उसे कोट करना चाहूंगा सर चरंसिंग इन सैथ इंचिसेव इंटलिजंस अन्टविए लिए टो चुंटीजम इन प्रफेस्ट जाओंगे इंटलेक्ट्थे जूजमें ऐधर इंटलेक्ट्ट्छिंट्छल अब्स ब्सक्रिश्ट तर चिर्जमें इंटले सर जो प्रधान मंत्री जी ने और भारत सरकार ने चौधी साहब को भारत रत्म दिया है मैं मानता हूं उससे दो बड़े काम हो जाते हैं एक के चौधी साहब की लेगेसी को हम दुबारा इंस्टिटूशनलाइज करते हैं देश के सभी विश्वद्यालों में पढ़ रहे चात्र उनके अंदर आपने एक नई जिग्यासा पैदा की है गाओं में पल रहे नौजवानों के अंदर एक नई जिग्यासा और भावना आपने पैदा की है देश के अर्ष, शास्त्री और मुखेदारा में जो लोग नीतिनी धारक हैं, आपने दुबारा उनको कहा है कि चौधी चरंसिंग को आप स्टडी कीजिए, अपने स्टडी में शामिल कीजिए, अपने अध्यन और विचार अनुसंदान में शामिल कीजिए, दूसरा बड़ा काम जो भारत सरकार ने किया, भारत रत्न देकर होसला बढ़ाया, मैं मानता हूँ कि ये एक महज पुरुसकार नहीं है, सबसे बड़ा सम्मान है, और मैं जानता हूँ कि आज कि जीवन समस्या देश के सामने और चौनवतिया हैं, किसानों की समस्या हैं, भारत रत्न देकर उनका हल नहीं निकलता लेकिन आने वाले सालों में जोपड में पैदा होना वाला व्यक्ति जब वो कहेगा अगर मुझ जैसा चोहदी चरंसिंग बन सकते हैं भारत रतनों को मिल सकता है तो मैं भी अपने समस्याओं का समधान खुद करने में सक्चा मुझा यह बहुत बड़ उनके साथ आई जो भी नेता आज सदन में मौझूद हैं उनके इस लेगी सी का हिस्सा वो भी है जैमिदारी उनकी भी है कोई वसीयत में कोई समपत्ती वो छोड़के नहीं गए थे आदमी तब तक जिन्दा रहते हैं जब तक उनके विचार लोगों के बीच जिन्दा रह सरकार जो जमीन की आवाज को समझती है और बुलंद करना चाहती है ऐसी ही सरकार धरती पोत्र चौदी चरन सिंगी को भारत रतन बे सकती है